Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में तीन सितंबर के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, रक्षा मंत्रालय ने पिनाका रॉकेट लॉन्चरों के लिए कितने रुपए का सौदा किया है? ऑप्शंस हैं 2000 करोड़ रुपए, 2580 करोड़ रुपए, 3000 करोड़ रुपए या 3500 करोड़ रुपए। तो रक्षा मंत्रालय ने 2580 करोड़ रुपए की लागत से छः सेना रेजिमेंटों के लिए पिनाका रॉकेट लॉन्चरों की खरीद के लिए दो प्रमुख घरेलू रक्षा कंपनियों के साथ समझौता किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। सशस्त्र बलों की परिचालन तैयारियों को और बढ़ाने के लिए चाइना और पाकिस्तान के साथ भारत की सीमा पर पिनाका रेजिमेंटों को तैनात किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल महासंघ के सदस्य के रूप में कौन सा देश फिर से शामिल हो गया है? ऑप्शंस हैं मालदीव्स, माली, श्रीलंका या जापान। तो कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन ने घोषणा किया है कि मालदीव्स को फिर से कॉमनवेल्थ में शामिल किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए मालदीव्स सही है। आप जानते ही हैं कि 2018 के गोल्ड कोस्ट में कॉमनवेल्थ गेम्स में मालदीव्स ने हिस्सा नहीं लिया था। कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन की बात की जाए तो इसका हेडक्वार्टर लंदन, यूनाइटेड किंगडम में है। इसकी स्थापना 1931 में हुई थी। कॉमनवेल्थ फेडरेशन में वे देश आते हैं जो कभी ब्रिटिश एम्पायर के अधीन रह चुके हों। इसमें चौवन मेंबर राष्ट्र हैं। मैप में आप देख सकते हैं ये जितने भी ब्लू कलर में हैं ये सब कॉमनवेल्थ राष्ट्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोनेशिया और पलाऊ के नए राजदूत कौन बने हैं? ऑप्शंस है शंभू एस कुमारन, अरुण त्रिवेदी, विवेक राय या जगदीश शाह। तो शंभू एस कुमारन को फेडरल स्टेट्स ऑफ माइक्रोनेशिया और पलाऊ गणराज्य के लिए भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। ये इससे पहले फिलीपींस के राजदूत थे। आप यहाँ देख सकते हैं माइक्रोनेशिया और पलाऊ दोनों ही राष्ट्र पास में हैं। माइक्रोनेशिया की बात करें तो माइक्रोनेशिया की राजधानी पालीकीर है। माइक्रोनेशिया के प्रेसिडेंट पीटर एम क्रिश्चियन हैं और माइक्रोनेशिया में यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर यूज़ होती है। अब बात करें पलाऊ की तो पलाऊ की राजधानी मेलिक्यूक है और यहाँ के प्रेसिडेंट थॉमस रेमेंगेसाउ जूनियर हैं और यहाँ पर भी यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर यूज़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष किस संस्थान ने विकसित किया है? ऑप्शन है D R D O, C S I R, I I T Bombay या I S A. तो सी एस I R के central mechanical engineering research institute ने दुनिया के सबसे बड़े सौर पेड़ को विकसित करने का दावा किया है। तो इसमें उत्तर option B C S I R सही है। इस सौर वृक्ष को वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर में अपने आवासीय परिसर में स्थापित किया गया है। बात करें सी एस I R की तो इसका full form the council of scientific and industrial research है। इसकी स्थापना 1942 में हुई थी। इसके हेड हैं शेखर सी मेंडे और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस की प्रतिमा का अनावरण करेगा? ऑप्शंस है जापान, यूएसए, रसिया या चाइना। तो चाइना भारतीय डॉक्टर द्वारका कोटनिस की कांस्य प्रतिमा का अनावरण करेगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी चाइना सही है। डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस 1938 में चाइना जापान के दूसरे युद्ध के दौरान चिकित्सा सहायता के लिए चाइना गए थे और वहाँ पर उनकी चिकित्सीय सहायता को सम्मान देने के लिए इस प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है A U D F S zero one नामक आकाशगंगा की खोज किस देश के खगोलविदों ने की है? ऑप्शंस हैं ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान या चाइना। तो A U D F S zero one नामक आकाशगंगा की खोज हमारे देश भारत ने की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। इसकी खोज डॉक्टर कनक साहा के नेतृत्व में खगोलविदों की टीम ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बन गए हैं? ऑप्शंस है संजय सिंह, राजीव कुमार, अभिषेक सिंह या विकास शर्मा। तो राजीव कुमार ने भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी राजीव कुमार सही है। ये मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा और चुनाव आयुक्त सुशील चंद्र के साथ भारत निर्वाचन आयोग में शामिल हुए हैं। ये उन्नीस सौ चौरासी बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने कितने स्टेशनों का सौरीकरण किया है? ऑप्शंस हैं 900, 950, 960 या 980। तो बिजली की सभी ज़रूरतों के लिए 100% सेल्फ डिपेंड करने के उद्देश्य से भारतीय रेलवे ने अब तक 960 से अधिक स्टेशंस को सोलराइज्ड किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में सी प्लेन सेवा शुरू की गई है? ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या गुजरात। तो गुजरात सरकार ने 31 अक्टूबर यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती से आधिकारिक तौर पर राज्य में पहली बार सी प्लेन सेवा का उद्घाटन किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी गुजरात सही है। इस सेवा को प्राइवेट एयरलाइन स्पाइस जेट द्वारा संचालित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के लिए पहला अखबार किस राज्य में शुरू किया गया है? ऑप्शंस हैं त्रिपुरा, मेघालय, असम या सिक्किम। तो बच्चों के लिए पहला अखबार असम राज्य शुरू करेगा, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। गुवाहाटी की नीलम सेठिया और नेहा बजाज ने इस अखबार को लॉन्च किया है। ये अखबार विशेष रूप से बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस अखबार के द्वारा बच्चों के रचनात्मक सोच को बढ़ावा मिलेगा और उनके अंदर पढ़ने और लिखने की आदत पैदा होगी। ये अखबार विशेष रूप से चार वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए होगा। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.